कैसे हो बच्चों? हिंदी की क्लास में Orbis School की तरफ से आपका फिर से स्वागत है। हम आज Vyanjan ब की कहानी सुनेंगे और कहानी सुनते समय आपको कहानी में उपयोग में लिए हुए शब्दों को ध्यान से सुनना है। एक दिन बिल्लू और बेथनी स्कूल जा रहे थे। रास्ते में उनको दो बच्चे मिले। वो भी स्कूल जा रहे थे। वो बिल्लू और बेथनी के मित्र थे। सब बच्चों के पास बस्ता था। स्कूल बस आई और सब बच्चे बस में बैठ गए। रास्ते में सब एक दूसरे को कहानी सुनाने लगे। बिल्लू ने बंदर और बिल्ली की कहानी सुनाई। बेथनी ने बाल गोपाल की कहानी सुनाई। बेथनी ने सुनाया बाल गोपाल को बांसुरी कितनी पसंद थी। अचानक से बिजली कड़कने की आवाज आई। उन्होंने देखा बाहर बारिश शुरू हो गई थी। उन्होंने देखा कि बारिश में बैलगाड़ी जा रही है और बस ड्राइवर ने बच्चों को स्कूल में छोड़ा और बच्चे स्कूल में चले गए। स्कूल में उनको Vyanjan ब और Vyanjan ब से शुरू होने वाले शब्द सिखाने वाले थे और आपको भी Vyanjan ब के शब्द ही सीखने हैं। तो चलो सीखते हैं Vyanjan ब और उससे शुरू होने वाले शब्द। कहानी में आपने क्या सुना? आपने गौर से सुना होगा। बसे बिल्लू, बसे बेथनी, बसे बस और बसे बच्चे, बसे बंदर, बसे बिल्ली, बसे बाल गोपाल और बसे बांसुरी, बसे बिजली और बसे बारिश, बसे बैल और बसे बैलगाड़ी। चलो थोड़े और शब्द सीखते हैं। बसे बस्ता मतलब स्कूल बैग और बसे होता है बक्सा मतलब बॉक्स। बसे होता है बाग और बसे होता है बटुआ। बसे बोतल और बसे बैंगन। बैंगन मतलब ब्रिंजल और ब्रिंजल का कलर कौन सा है? पर्पल, बैंगनी। बसे बैंगन और बसे बैंगनी। बसे बाग, बसे बर्फ, बसे बल्ब, बसे बतख और होती है बसे बकरी।
मुझे आशा है आपको Vyanjan ब से शुरू होने वाले शब्द समझ में आए होंगे। Now it's writing time. जैसे कि आपको मालूम है, हम राइटिंग प्रैक्टिस हमेशा माई स्किल बुक में करते हैं, तो आपको माई स्किल बुक लेनी है और page number six nine sixty nine खोलना है। उसमें लेफ्ट साइड कॉर्नर में आज का डेट लिखना है twenty seven dot eight dot twenty. फिर आपको राइटिंग प्रैक्टिस शुरू करनी है। राइटिंग प्रैक्टिस करने के लिए जैसे कि आपको मालूम है, हिंदी हम तीन लाइन के बीच में लिखते हैं, तो आपको पहली लाइन और तीसरी लाइन के बीच में एक सीधी रेखा बनानी है। पहली और तीसरी लाइन के बीच में एक सीधी लाइन बनानी है, सीधी रेखा बनानी है। फिर जो दूसरी लाइन है उसके थोड़े से ऊपर से आपको सी बनाना शुरू करना है। आपको सी बनाना शुरू करना है, दूसरी लाइन को क्रॉस करते हुए नीचे जाना है। फिर ये सी आपका कंप्लीट होगा जो दूसरी लाइन को टच नहीं करेगा। ये होने के बाद में आपको अपनी लेफ्ट साइड से राइट साइड जाती हुई एक स्लांटिंग लाइन बनानी है, एक टेढ़ी रेखा बनानी है। ये हो गया आपका बसे बस, बसे बतख। वापस लिखेंगे, पहले क्या करोगे? सही बताया, पहली और तीसरी लाइन के बीच में एक सीधी रेखा खींचोगे, standing line from first line to third line. फिर दूसरी लाइन से थोड़ा सा ऊपर वहाँ से सी बनाना शुरू करोगे और वो सी बनाओगे और कंप्लीट करोगे वापस वो स्टैंडिंग लाइन तक, परंतु वो दूसरी लाइन को टच नहीं करेगा। फिर लेफ्ट साइड से राइट साइड जाती हुई एक स्लांटिंग लाइन बनाओगे और sleeping line on the first line, ये बनाना नहीं भूलना है। ये हो गया आपका बसे बतख। दोनों लाइन में राइटिंग प्रैक्टिस हो जाए, ट्रेसिंग प्रैक्टिस हो जाए, फिर आप इंडिपेंडेंटली अपने आप लिखोगे। क्या था पहला स्टेप? सही बताया, पहली और तीसरी लाइन के बीच में एक सीधा लाइन, दूसरी लाइन से थोड़ा सा ऊपर पेंसिल रख के हमको सी बनाना शुरू करना है जो कंप्लीट होगा और सीधी लाइन को टच करेगा, परंतु वो दूसरी लाइन को टच नहीं करेगा। फिर लेफ्ट साइड से राइट साइड जाती हुई एक स्लांटिंग लाइन जो कि आपको इधर टच करनी है लाइन को, सीधी लाइन को, और sleeping line on the first line. ये हो गया आपका ब। और एक बार लिखेंगे, फर्स्ट लाइन से थर्ड लाइन तक स्टैंडिंग लाइन, फिर दूसरी लाइन से थोड़ा सा ऊपर से शुरू होके सी बनाना है जो टच करेगा स्टैंडिंग लाइन को। फिर लेफ्ट साइड से राइट साइड जाती हुई एक स्लांटिंग लाइन जो स्टैंडिंग लाइन को टच कर रही है, और sleeping line on the first line, पहली लाइन पे, पहली रेखा पे आप स्लीपिंग लाइन बनाओगे। से बतख। ब से बस, ब से बंदर, ब से बिल्ली। एक बार पूरा पेज राइटिंग प्रैक्टिस अच्छे से हो जाए, फिर हमने जो व्यंजन प और व्यंजन फ ऑलरेडी सीख चुके हैं, उसकी राइटिंग प्रैक्टिस करेंगे। व्यंजन प और व्यंजन फ की राइटिंग प्रैक्टिस हम अपनी ग्रीन कलर की हिंदी की नोटबुक में करेंगे। आज का डेट लिखेंगे जो कि है twenty seven dot eight dot twenty और व्यंजन प पूरा लिखेंगे, उसके बाद में व्यंजन फ लिखेंगे। मुझे आशा है बच्चों आपको व्यंजन प, फ और व्यंजन ब अच्छे से समझ में आया होगा। धन्यवाद।